तो आज जो ये वीडियो लेके आई हूँ बहुत इंटरेस्टिंग है, पूरा वीडियो देखिए क्योंकि आज मेरा एक मैसेज है वो सारे बड़े नेशनलिस्ट को, वो सारे इंडियन यूट्यूबर्स को जिनके लिए मैंने एक वीडियो और बनाया था। इस वीडियो में मेरा एक चैलेंज उन सारे सब्सक्राइबर्स को है जिन्होंने इन नेशनलिस्ट को सब्सक्राइब करके रखा है। आज मैं अपने देश के लिए आवाज उठा रही हूँ और अगर इसके लिए मुझे अपने इंडियन यूट्यूबर्स को भी जगाना पड़े तो मैं वीडियो बना बना कर जगाऊंगी, लेकिन जगाऊंगी जरूर, क्योंकि हमारा पैसा हराम का नहीं है जो पाकिस्तानियों के घर जाए और वहां जाके हमारे खिलाफ यूज हो। जय हिंद दोस्तों, welcome to my channel Ironlady Official में आपका स्वागत है। तो फाइनली हमारी लगाई एक छोटी सी चिंगारी, एक मुहिम जिसपे हमने शुरू से कहा था boycott Pakistani channels, boycott all the social media platform जो पाकिस्तानी यूज कर रहे हैं इंडियंस को बेवकूफ बनाकर, हमारा पैसा खुद हमसे व्यूज के नाम पे लेकर आतंकवाद को पालना, फिर जिस मुल्क से कमाया उस मुल्क को दहशतगर्द बोलना, उस मुल्क के ऑडियंस को पागल मेंटल बोलना, एंड बहुत सी ऐसी चीजें थी जिसके अगेंस्ट हमने आवाज उठाई। हमारा पैसा हमारे ही अगेंस्ट यूज किया जा रहा है, आतंकवाद को बढ़ाया जा रहा है। ये तो सिंपल कॉमन सेंस है कि जिस देश में पैसा आएगा उस पैसे का टैक्स तो गवर्नमेंट हो जाता है, और अगर गवर्नमेंट पाकिस्तानी गवर्नमेंट हो तो आप समझ सकते हैं कि उस पैसे का सही यूटिलाइज क्या हो रहा है। बिल्कुल सही समझे हैं, आतंकवाद पे हो रहा है। उसका सबसे ज्यादा खामियाजा हम इंडियंस को चुकाना पड़ रहा है जब हमारे देश के जवान शहीद हो जाते हैं, वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं, और फिर और फिर हम केवल अफसोस करके रह जाते हैं। लेकिन देखना इनका ही चैनल है, क्यों? तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले सारे इंडियन यूट्यूबर्स में DD React के Alok Ranjan जी। आलोक भाई, मैं पर्सनली आपकी एक व्यूअर हूँ, पर्सनली मैं आपकी एक सब्सक्राइबर भी हूँ। मैं आपको बता दूं, मैं आपको अपना आइडल समझती हूँ, लेकिन मुझे बहुत अफसोस है इस बात का। मैंने एक वीडियो बनाया सारे इंडियन यूट्यूबर्स के लिए, आपके लिए, किट्टू राव के लिए, अनुज धीमन जी के लिए एंड बंटी के लिए, और भी लोग थे सबके लिए, लेकिन किसी का कोई रिप्लाई नहीं आया। लेकिन मेरे को सबसे ज्यादा उम्मीद आपसे थी। आलोक जी, आप मुझे एक बात बताइए, आप हर एक छोटे बड़े मुद्दे को कवर तो कर लेते हैं, आप कहते हैं आप पाकिस्तानियों के साथ स्टैंड नहीं करते, आप कहते हैं कि पाकिस्तानियों को मैं पसंद नहीं करता क्योंकि ये दोगले होते हैं, दो मुंहे होते हैं। मैं मान गई, लेकिन आप मुझे बस इतना बताएं कि आपने सना अमजद, सोहेब चौधरी, रिबा इमरान, निमरा और भी ऐसे बहुत पाकिस्तानी यूट्यूबर्स है जिसको आपने जमकर रोस्ट भी किया है, जिनके अगेंस्ट आपने वीडियो भी बनाई है, लेकिन क्या मुझे आप ये बता सकते हैं कि nailapakistanireaction चैनल में शैला ने जब कहा कि हिंदुस्तान, इंडिया एक दहशतगर्द मुल्क है, जिसका ऑडियो मैं एक बार फिर सुनाना चाहूंगी, सुन लीजिए।
बिलावल भुट्टो और अ, क्या नाम
मैं सवाल इतना आसान करूंगी आपको समझ आ जाएगी।
मतलब आप बता देना थोड़ा सा पहले कि ये चीज़ बोलनी है।
कि भारत दहशतगर्द है, ये है वो है।
इस पे बोलना है।
हाँ, इस पे बोल।
इंडिया एक दहशतगर्द मुल्क है, ये बोलना है, ये सब एक, आप समझ रहे हो। जब उसने इंडिया को दहशतगर्द मुल्क कहा, आपने रिएक्ट नहीं किया। जब इसने Indian Youtuber को, अ, स्ट्राइक मारी तो आपने रिएक्ट नहीं किया। आपने एक भी वीडियो रिवर्ट नहीं बनाया, क्यों? मैंने जब सारे Indian Youtuber से पूछा, मुझे उम्मीद सबसे ज्यादा आपसे थी कि आप अपने आप को नेशनलिस्ट न्यूट्रल बंदा कहते हैं, एक ऐसा इंसान कहते हैं जो अपने देश के लिए खड़ा है, तो आपने वीडियो का रिप्लाई क्यों नहीं किया? क्या आपको नहीं लगता कि फेसबुक इलीगली ये यूज कर रही है, इनके अगेंस्ट बनाना चाहिए? जबकि फेसबुक तो इनेबल्ड है ही नहीं पाकिस्तान में, फिर ये पैसे और स्टार्स कैसे मांग रही है हमारे इंडिया के ऑडियंस से? क्या आपको नहीं लगा हमारे देश के लोगों को जागरूक करना चाहिए? मैं बहुत हर्ट हुई इस चीज से, क्योंकि मैं भी आपको देखती हूँ, आपके वीडियोस देखती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन बुरा ये लगा कि आप एक इंडियन होके आपने एक इंडियन को रिप्लाई नहीं दिया, आप रिप्लाई देते हैं पाकिस्तानियों को, क्यों? शैला, शैला जो ये पाकिस्तानी चैनल्स हैं, मैं सारे पाकिस्तानी चैनल्स के अगेंस्ट हूँ, लेकिन मेरा सवाल वहीं पर है, आपने रिप्लाई नहीं दिया। मैं शॉक इस बात से हूँ कि अगर मैं आपके वीडियोस देखूं, आपने सबको रोस्ट करा है, आपने सबकी लाइन ले रखी है, लेकिन किसी भी एक वीडियो में आपने नैला शैला के अगेंस्ट एक बात नहीं की, क्यों? या नैला शैला ने ऐसा कौन सा चूरन चटा दिया लोग भाई कि आप एक इंडियन को रिप्लाई नहीं दे रहे, आपके पास इतना सा टाइम नहीं कि आप दो मिनट का वीडियो बना दे, एटलीस्ट दो मिनट का वीडियो बना के रिवर्ट कर दे, अपनी प्रतिक्रिया दे। आपको ऐसा नहीं लगता एक इंडियन होने के नाते आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, जहां आप सबको खदेड़ रहे हैं वहां पर उस चैनल को और उस होस्ट को भी खदेड़ा जाए जिसने इंडिया को दहशतगर्द मुल्क बोला है, जो इंडियन न्यू यूट्यूबर्स को स्ट्राइक मारती है, जो फेसबुक से पैसा खाती है। आपको नहीं लगा कि इन लोगों का भी सच सामने लाया जाए? बट आपने नहीं किया। वो सब छोड़िए, आपने तो मुझे रिप्लाई नहीं दिया। मैंने आपको वीडियो बना के पूछा था, एटलीस्ट वीडियो बना दो, लेकिन आपने क्या, आपने रिप्लाई नहीं दिया। लेकिन अब आप सोच रहे हो कि ये हल्ला हंगामा हो रहा है, जब शांत हो जाएगा उसके बाद मैं करूंगा, तो उस चीज का फायदा नहीं होता।
राइट टाइम तब है जब आप अपने देश के लिए खड़े हो। अगर आप सच्चे नेशनलिस्ट हैं तो आपको वीडियो बनाना चाहिए। तो आप ये कह दीजिए, जो आप सारा ये पाकिस्तानी वीडियोस को लेकर वीडियो बनाते हैं वो सिर्फ मॉनेटरी वैल्यू के लिए है, पैसे कमाने के लिए है, केवल पैसा कमाने के लिए है, इसमें कोई देशभक्ति ये सब नहीं है। आप कंट्रोवर्सी में नहीं फंसना चाहते तो चलिए I accepted, क्योंकि youtube एक ऐसा ही बिजनेस हो गया है कि लोग पैसा कमाते हैं, खाते हैं, कोई गलत बात नहीं है, कमाना खाना घर चलाना कोई गलत बात नहीं है। फिर आप ये ना कहें कि आप एक नेशनलिस्ट हैं, फिर आप ये ना कहें कि आप देश के हित में सोचते हैं, और फिर आप ये अपनी सो कॉल्ड इमेज ना बनाएं कि आप सच्चे देशभक्त हैं, क्योंकि इतना होने के बाद आपके चैनल पे आपका दो मिनट का वीडियो भी अपलोड नहीं हुआ, ना ही आपने रिएक्शन दिया। तो यहाँ मेरा चैलेंज सारे सब्सक्राइबर्स, सारे ऑडियंस से है जो आलोक जी को देखते हैं, DD React को फॉलो करते हैं, आ-, अंध भक्त हैं DD React के भी, तो प्लीज जाइए उनके कमेंट सेक्शन में पूछिए उन्होंने रिप्लाई क्यों नहीं दिया। बात जब देश पे आई तो रिप्लाई क्यों नहीं दिया, बात जब indianyoutuber पे आई तो रिप्लाई क्यों नहीं दिया, क्यों अपने इंडिया को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं? पूछिए कमेंट सेक्शन में, बहुत जल्दी आपके कमेंट्स हो जाएंगे डिलीट और आपको भी लात मार के उस कमेंट सेक्शन से निकाल दिया जाएगा। कड़वी है पर सच्ची है, यही हो रहा है। बात कड़वी है लेकिन सच्ची है, कोई रिप्लाई आपको नहीं मिलेगा। कमेंट सेक्शंस में यही हाल होने वाला है, क्योंकि बहुत लोग मेरे को कमेंट कर रहे हैं कि आलोक जी कमेंट सेक्शंस में कमेंट डिलीट करते हैं। तो अब आप मुझे बताएं आलोक जी, मैंने खुलकर पूरे जनता के सामने, पूरे देश के सामने आपसे पूछा है, अगर आप सच्चे नेशनलिस्ट हैं तो आपने नैला शैला के अगेंस्ट वीडियो क्यों नहीं बनाई? और साथ ही साथ जितने अदर यूट्यूबर्स हैं, आप लोग भी तो कुछ करो। क्या ये सिर्फ देश की ही जिम्मेदारी है? क्या हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती कि हम ये पाकिस्तानी सो कॉल्ड नौटंकी को बंद करें? अगर हम सब एक हो जाएं तो इस देश में पाकिस्तान जैसे नापाक मास्टरमाइंड जो वहां बैठ के खेल रहे हैं उनका खेल खत्म हो सकता है। मैं आप लोगों से पहले रिक्वेस्ट करती थी कि प्लीज आगे आइए, लेकिन आज मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट नहीं करूंगी, क्योंकि अब ये आपके अंतरात्मा की बात है। आप पैसा कमाने के लिए वीडियो बनाना चाहते हैं, आराम से बनाइए, कंट्रोवर्सीज में नहीं फंसना चाहते मत बनाइए, लेकिन फिर अपने आप को इंडियन का टैग देके सो कॉल्ड नेशनलिस्ट इमेज मत दिखाइए। हमारी ऑड-, इंडियन ऑडियंस इनोसेंट है लेकिन बेवकूफ नहीं है, उनको भी दिखता है कि सच और गलत क्या है। एटलीस्ट देश के हित पे सोचिए, हमारे इंडियन आर्मी के लिए सोचिए, वो बॉर्डर पे लड़ रहे हैं, हमें उनके लिए यहाँ लड़ना है। एटलीस्ट हम उनकी इतनी तो हिफाजत कर सकते हैं ना कि इन लोगों का ये सोर्स ऑफ इनकम रोका जाए हिंदुस्तान से, जो ये आतंकवाद के खिलाफ यूज करते हैं। अगर अब भी आप लोगों के अंदर की आत्मा नहीं जागी है इन चीजों को देखकर, आप लोगों का चैनल बड़ा है, उसमें क्राउड बहुत है, आप बोलिए, अपने पूरे इंडियन ऑडियंस को बोलिए, पूरे पाकिस्तानी चैनल को एक साथ बाइकआउट करें, रिपोर्ट करें, इनका नामो निशान इंडिया से हटा दें, क्योंकि हमारे इंडिया में एंटरटेनमेंट की कमी नहीं है। इंडिया ने कभी भी पाकिस्तान को दुश्मन मुल्क कह के संबोधित नहीं किया है, लेकिन ये देश इंडिया को काफिर और दुश्मन मुल्क बोलकर ही संबोधित करता है। ये बात आप सबको पता है, हिस्ट्री चेक कर लीजिए और आज तक का प्रेजेंट चेक कर लीजिए। वहां का बच्चा बच्चा कहता है कि हिंदुस्तान जाके मारूंगा। ये इनकी गंदी मेंटालिटी को आप सपोर्ट कर रहे हैं। So scripted public reaction channels को बाइकआउट कीजिए, पाकिस्तानी सारे चैनल्स को बाइकआउट कीजिए, उनका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बाइकआउट कीजिए, एवरीथिंग। तो उम्मीद है दोस्तों अब आप मेरे चैलेंज को एक्सेप्ट जरूर करेंगे और DD React के साथ सारे Indian Youtuber से पूछिए जिनको आप आंख बंद करके फॉलो करते हैं कि उन्होंने आवाज क्यों नहीं उठाई देश के लिए, क्यों बैठे हैं चुपचाप, क्या वजह है, ऐसा क्या ले रहे हैं वो पाकिस्तानियों से जो उनके अगेंस्ट वो बात नहीं करना चाहते। जवाब जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।